Hello friends, welcome to our YouTube channel KAUNAIN'S CLASSES। ये हमारा मॉक टेस्ट है। आज हम MINI MOCK TEST रखा है। ओके, एक हमने सेट वन जो है आपका मॉक टेस्ट का वो हम पहले ही आपको करा चुके हैं। सो ये RRB PO, RRB clerk, आपका ibps PO, IBPS clerk examination जो रहेगा prelims का, ये आपको कॉन्सेंट्रेट करेंगे हम लोग। ओके, देखो सबसे पहले सिलोजिज्म है, definitely does not follow syllogism भी हम लोग करेंगे। तो देखो सबसे पहले क्या बोल रहा है कि सम वांट आर डिज़ायर, कुछ वांट जो है वो डिज़ायर है, तो सम वांट आर डिज़ायर इस तरीके से आपका बन जाएगा। ओनली डिज़ायर आर रियल, इसका मतलब क्या होगा कि ऑल रियल आर डिज़ायर्स, ठीक है, और नो वांट इज़ अनरियल, कोई भी वांट जो है वो अनरियल नहीं है, ठीक है। देखो काफ़ी अच्छा और लेटेस्ट पैटर्न का सवाल करा रहे हैं, आपके कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर होंगे। कंक्लूजन है नो वांट इज़ रियल, कोई भी वांट जो है वो रियल नहीं है, तो ये हमारा सही होगा। Some desire are unreal, some desire, देखो डिज़ायर का सर्किल यहाँ है, अनरियल का सर्किल यहाँ है, तो ये हमारा गलत होगा। एक चीज़ और समझिए कि ओनली डिज़ायर्स आर रियल, यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट था ओनली डिज़ायर्स आर रियल, इसका आप लोग समझते हैं कि ऑल रियल्स आर डिज़ायर्स सिर्फ, तो ये जो रियल है ना, ये जो रियल है सिर्फ पॉजिटिव रिलेशनशिप बनाएगा डिज़ायर के साथ, और बाकी कोई भी हो, वांट हो, अनरियल हो, इन सब के साथ निगेटिव रिलेशनशिप बनाएगा। तो नो वांट इज़ रियल, कोई भी वांट रियल नहीं हो सकता है, तो ये ट्रू होगा। अब इसी सवाल को अगर डेफिनेटली सिलोजिज्म में बदलना होगा, डेफिनेटली सिलोजिज्म में जैसे होता है कि डेफिनेटली फॉलो, ठीक है, डेफिनेटली फॉलो या definitely does not follow, okay, तो इसमें बोल देगा no want is real definitely follows, ठीक है। इस तरीके से आपसे पूछ सकता है कि यहाँ तो कंक्लूजन में लिख देगा कि डेफिनेटली फॉलोज, या दूसरा क्या करेगा कि आपका देखिए स्टेटमेंट का जो क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन रहेगा उसी में लिख देगा कि डेफिनेटली फॉलो स्टेटमेंट बताइए कौन सा करता है डेफिनेटली फॉलो, तो यहाँ पे नो वांट इज़ रियल जो है हमारा डेफिनेटली फॉलो करेगा, ठीक है। डेफिनेटली फॉलो वही स्टेटमेंट करेगा जो पॉसिबिलिटी में भी वो उस केस को हम लोग नहीं बना सकें। एक, अ, so no want is real is a possibility भी हम लोग नहीं बना सकते हैं, ठीक है। थोड़ा कॉन्सेप्ट भी हम आपको देते चलेंगे एग्जाम के साथ, हर क्वेश्चन के साथ, ओके। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। ओके, क्वेश्चन नंबर टू ये रहा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।
चलिए क्या बोल रहा है, नो शूज़ आर शर्ट्स, ठीक है, ये शूज़ का बना लेते हैं और ये शर्ट का बना लेते हैं। कोई भी शू जो है वो शर्ट नहीं है। Mostly shirts are trouser, mostly shirt are trouser मतलब क्या होता है, सम शर्ट्स आर ट्राउज़र, ठीक है। ऑल ट्राउज़र आर कंफर्टेबल, सारे के सारे ट्राउज़र्स जो है वो कंफर्टेबल हैं। एवरी कंफर्टेबल आर शर्ट, सारा का सारा कंफर्टेबल वो शर्ट है नहीं है, ठीक है। All trousers can never be shoes, सारे के सारे ट्राउज़र्स जो है ना, ये देखो सारे के सारे ट्राउज़र्स ये जो है कभी भी शूज़ नहीं हो सकते हैं। देखो यहाँ पे ट्राउज़र का ये वाला पार्ट जो शर्ट के अंदर है वो तो कभी भी शूज़ में नहीं जा सकता है, तो ये हमारा दूसरा सही रहेगा, ठीक है। तीसरा पे आते हैं, ओनली सिम्बॉल्स आर नंबर, मतलब all numbers, all numbers are symbols, all numbers are symbols. A few letters are symbol, a few letters means some, a few letters are symbol, some letter are symbol, ठीक है। नो अल्फ़ाबेट इज लेटर, कोई भी अल्फ़ाबेट जो है वो लेटर नहीं है। कंक्लूजन क्या है, a few symbol can be alphabet. देखो अब यहाँ पे क्या बोला, कैन बी, कैन बी जैसे ही लगा दिया तो ये हमारा स्टेटमेंट पॉसिबिलिटी में चला गया। पॉसिबिलिटी में हम क्या चेक करते हैं कि हमारा ये जो स्टेटमेंट है वो ट्रू हो जाए और लेकिन कोई भी जो हमारा कोर स्टेटमेंट है वो गलत नहीं होना चाहिए। A few symbols can be alphabet, तो सिम्बॉल का सर्किल अगर हम इस तरीके से बना दें, मान लो कि थोड़ा डिस्टॉर्ट करके सर्किल इस तरीके से बिना बना दें कि ऐसे आया और फिर ऐसे आकर के ऐसे बन गया, ठीक है। चलो सर्किल आप डिस्टॉर्ट कर सकते हो। तो सिम्बॉल, कुछ सिम्बॉल जो है वो अल्फ़ाबेट्स हो गए, सो हमारा कैन बी अल्फ़ाबेट्स यहाँ पे ये हमारा ट्रू हो गया। नो लेटर्स आर नंबर, कोई भी लेटर जो है वो नंबर नहीं है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बोर्ड को क्लियर करते हैं फिर आपको बताते हैं। देखिए इसमें क्या बोला कि नो लेटर्स आर नंबर, कोई भी लेटर जो है वो नंबर नहीं है। अगर कोई स्टेटमेंट नो है, कोई भी डिफिनेटली ट्रू होने के लिए किसी भी स्टेटमेंट को पॉसिबिलिटी में भी आपको ट्रू होना चाहिए। तो नो लेटर्स आर नंबर अगर बोला है तो इसमें हम लोग देखेंगे, इसमें हम लोग देखेंगे कि क्या नंबर और लेटर में कोई इंटरेक्शन है। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट देखो, ओनली सिम्बॉल्स आर नंबर, तो सिर्फ सिम्बॉल ही नंबर हो सकते हैं, तो कोई भी लेटर नंबर नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि ओनली का पॉजिटिव निगेटिव तो हम पहले ही आपको बताया, तो सो नो लेटर और नंबर हमारा ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 4 पर। Only mangoes are apple, only mangoes are apple, apple. अगर आप ओनली चाहें ना तो ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर आपको गलती होता है कि ओनली वाला सिलोजिज्म में आप भूल जाते हैं ओनली कंडीशन, तो ओनली आप यहाँ पे एक ऐसे ही दिखा दिया। सम मैंगोज आर जूस, तो ओनली मैंगोज, ओके यहाँ पे गलत लिखा गया, ऑल एप्पल आर मैंगोज, यहाँ पे हमने ओनली लिख दिया। Okay, some mangoes are juice, some mangoes are juice, ठीक है। Some juices are sweets, some juice are sweets, ठीक है। All apple can be sweets, सारे के सारे एप्पल स्वीट्स हो सकते हैं, नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ पे ओनली का है, पॉजिटिव रिलेटिव निगेशनशिप याद रखिएगा। सम मैंगोज आर स्वीट, देखो मैंगो का सर्किल यहाँ पे है, स्वीट का सर्किल यहाँ पे, ये गलत हो गया। Some mango are sweet is a possibility अगर कर दे तो क्या होगा बताइए, इज अ पॉसिबिलिटी कर दे तो क्या होगा, मैंगो का सर्किल यहाँ है, स्वीट्स का सर्किल यहाँ है, लेकिन मैंगो का सर्किल हम इसे बढ़ा के भी बना सकते हैं, तो some mango are sweet is a possibility हमारा ट्रू हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे आप क्लियर इसको सही कर लीजिएगा, सेकंड फॉलो करेगा, एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग फिर से। ओनली मैंगोज आर एप्पल्स, ठीक है, एप्पल यहाँ है, मैंगोज यहाँ है, सम मैंगोज आर जूस, सब some mangoes are juice, some juice are sweets, some juice are sweets, all apples can be sweets, या तो हमारा गलत है। सम मैंगोज आर स्वीट्स, कुछ मैंगोज आर स्वीट है, तो हाँ ये हमारा गलत है और पॉसिबिलिटी में हमारा ट्रू रहेगा, ठीक है। चलिए सही है। चलिए अभी हम आपको पजल नहीं कराएंगे, अगर आपको पजल कराना है तो वीडियो को आप पॉज करके पजल कर सकते हैं। अब यहाँ पे बताइए, ये जो है ना हम मिसलिनियस स्पेस वाले मिनी मॉक में कॉन्सेंट्रेट करेंगे, जो अलग से सेट चल रहा है मॉक का, उसमें लोग पजल वगैरह सारी चीज़ कर रहे हैं, नहीं देखा है तो पहला नंबर देख लीजिएगा, सेट अपलोड हो चुका है। अब देखो इसमें हमने डीप का ये पूछा कि what is the code for deep, तो एक तरीका से होता है कि आप कॉपी में ऐसे यहाँ पे कॉमा कॉमा दे करके उतार करके बना लीजिए जो भी बनाते हैं, या फिर एक ऑब्जर्वेशन से आप बनाइए। ऑब्जर्वेशन पे बनाना ज़्यादा सही रखता है, हमने हमेशा से ऑब्जर्वेशन भी बताया। तो डीप डीप देखो इन दोनों में डीप कॉमन है, इन दोनों में देखो कौन सा कॉमन है, इन दोनों में हमारा M one B, M one B common है और तो कोई कॉमन नहीं है, तो एम वन बी इसका, इसका कोड हो गया। ओके, ये वाला सवाल का जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक है। चलो यहीं तक रखें। ओके चलो एक ये सवाल बनाते हैं सिलोजिज्म्स का, ये लास्ट सवाल होगा इस वीडियो का। Choose the condition that definitely does not follow बोला है। नो लाइफ इज प्लेजर, ठीक है, नो लाइफ इज प्लेजर, तो यहाँ पे लाइफ के सर्किल बनाएंगे और यहाँ पे प्लेजर का सर्किल बनाएंगे और यहाँ पे no life is pleasure. Okay, all supports are absolute, तो ना हमें अभी सपोर्ट मिला है ना एब्सोल्यूट मिला है, छोड़ के दूसरे लाइन पे आते हैं। सम कैरियर आर लाइफ, तो यहाँ पे लाइफ है तो इसको बना दो some career are life. No support is life, तो यहाँ पे इसको इस तरीके से बना दो No support is life, all support are absolute. तो एक बड़ा सर्किल यहाँ पे बना दो इससे बड़ा, जो कि एब्सोल्यूट पे हो जाए। अब हमको निकालना है क्या, definitely does not follow. Some career are absolute, कुछ कैरियर जो है वो एब्सोल्यूट हैं, नहीं है। सम कैरियर आर प्लेजर, कुछ कैरियर प्लेजर है, नहीं है। All career being pleasure is a possibility, सारे के सारे कैरियर की प्लेजर होने की पॉसिबिलिटी है, नहीं है। नो प्लेजर इज एब्सोल्यूट, कोई भी प्लेजर जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है। चलो ये ट्रू हो रहा है, कोई भी प्लेजर जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है। ओके, चलो थोड़ा सा हमारा मूव हो गया ना क्वेश्चन, फिर से बनाना होगा हमें। चलो इसमें देखो कि हमारा ये जो है ना, ये option number three, option number three हमारा ट्रू होगा। कैसे होगा देखो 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 जल्दी देखो। लाइफ जो है वो हमारा प्लेजर नहीं है, ठीक है, कोई भी लाइफ जो है हमारा प्लेजर नहीं है। और सम कैरियर और लाइफ है, ये हमारा कैरियर का सर्किल है। और no life is a support है, और some all supports are absolute है। अब देखो यहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है, ओके, देखो यहाँ पे ये दिक्कत आ रही है कि ये जो है ना career, all career being pleasure, तो कैरियर का ये वाला पार्ट है ना कभी भी प्लेजर में नहीं जाएगा, तो ये हमारा definitely does not follow statement होगा, ठीक है, definitely does not follow statement ये हमारा होगा। ओके, क्लियर है बात? तो हमारा आंसर नंबर सी हो गया यहाँ पे। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ये definitely does not follow question number twenty one आपका होमवर्क है। इस वीडियो के लास्ट में आप नीचे कमेंट सेक्शन करके ना कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। All the best for upcoming examinations. फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ।